लगन से बनती है और जिस हिसाब से वो वीडियो ग्रो कर रही थी आगे जा रही थी एक से एक रिकोर्ड बना रही थी दुख तो होता है कि यार क्यों चली गई वो मुझे बहुत उस टाइम पर जब मिर को सबसे पहली बात पता लगी मैं सो के उटा था उस टाइम रात को क्य कि मैं एडिट कर रहा थे एक दिन पहले तो मैंने का यार गलत हो गया मैंने फिर तब ही कहरी से बात करी कहरी ने मुझे सिच्वेशन बताई फिर उसके बाद तो हम लगाता है टच में रहे मैंने कहरी से तीन चर बार बात करी उसने पूरी सिच्वेशन समझाई यार अपन वीडियो आई थी तब मैंने डाला था अपना मकसद नेगेटिवटी फैलाना नहीं है लेकिन जो अपने लोग हैं उनके साथ खड़े हैं यह है देखो यार मैं थोड़ा सा बताता हूँ आपको देखो सबसे पहली बात तो यह जो आप कह रहे हैं कि टिक टोक पर आपका देखो आपने काफी लोग देखे हूँगे जिनके टिक टोक पर अकाउंट है मैंने कभी टिक टोक पर अकाउंट ही नहीं बनाया मुझे बहुत मैसी जा रहे हैं कि भाई आपका जो टिक टोक का अकाउंट है उसे अटा दो मैंने कभी टिक टोक पर अकाउंट ही नहीं बनाया है मैंने कभी इंस्टोल ही नहीं किया मु मैं गया ही नहीं उस प्लैटफोर्म पर लेकिन ऐसा कुछ नहीं था कि यह मैं सब कुछ attitude यह उसमें कर रहा था यह यूट्यूब ने पहचान दिला यह यूट्यूब के जरीया आप लोग मुझे मिले मैंने कभी यूट्यूब पर वो उस पर टिक टोक पर अपना अकाउंट अपना पना एक नज़रीया है कराय लोगोंने लोगों ने कोई नहीं मैंने देखा मैं हसा यार अपने को आगे बढ़ना था अपने को इतनी छोटी-छोटी चीजों पर नहीं अटकना था कि कोई हमें रोस्ट कर रहा है तो कुछ करें उसके साथ या कुछ नहीं यार किया रोस्ट उसकी जोब थी उसने किया जिसने भी मुझे किया कभी मैंने हमेसा देखा हसा मजा किया किसी किसी को तो मैंने आगे से भोल जा तुने बड़ी या रोस्ट किया मेरा कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं यार लेकिन यूट्यूब यार यूट्यूब एक परिवार है अपना सारे लोग यूट्यूब के जितने भी हैं मैं तोड़ा सा डिफरेंट रहता हूँ मैं मानता हूँ कि मैं जादा लोगों से जादा यूट्यूबर से नहीं मिलता वो नहीं करता लेकिन मुसीबत आने पर मैं हर एक यूट्यूबर के साथ कड़ा हूँ चाहे उसके पाच अजार सब्सक्राइबर हो चाहे पाच करोड़ों चाहे पचास करोड़ों वैसे मैं खड़ा हूँ यार आप लोग हुकुम करेंगे न जब कभी भी आप लोग जिनके जो मुझे देख रहे हैं जो अपने लोग हैं वो कभी भी बोलेंगे ना मित भाई ये हमारा भाई है ये मुसीबत में आपको साथ कड़ों मैं हमेज़ा खड़ों मुझे अपने responsibility मुझे अपनी चीजों के बारे में पता है बाकी कैरी मिनाटी के बारे में क्या कहना कैरी मैंने भाई बोला हूँ कैरी मेरा बहुत पुराना दोस्त है मैं हमेज़ा छोटे भाई की तरह उसको treat करता हूँ और बस यार मुझे बड़ा दुख हुआ जब उसकी वीडियो गई मुझे बहुत दुख हुआ कि इतने अच्चे-च्चे वो record बना रही थी देखो end of the day matter करता है कि साथ का बंदा है वो इतना बड़या नाम कर रहा है उसकी वीडियो की चर्चा सब कर रहे हैं बड़ी खुशी होती है अंदर से एक relief मिलता है कि हाँ यार उसकी चर्चा वो एक topic बना हुआ है उसके बारे में सब बात कर रहे हैं सब तो बड़ा अच्चा लगता है तो यही है यार भाई कहीं भाई की वीडियो आपेस लाओ दोस्त ऐसा है यह मेरे आत में होता ना तो मैं तो उसके वें 20 MILLION लाइक कर देता और 100 MILLION व्यूज स कर देता यह सब YouTube के हाथ में है और मैं मानता हूँ कि इसमें YouTube की भी कुछ गलती नहीं है यह रिपोर्ट इतनी हुई है उस वीडियो की जितना मुझे पता लगा है मैं यार काफी दूर हूँ इस मैटर से मुझे इतना नहीं पता लेकिन यह कहरी का था कहरी मेरे छोटे भाई जैसा है तो मैं इसमें इंवोल्व भी हो गया कि support पूरी थी पहले दिन भी मैंने उसकी story डाली थी जम मैंने देखा था कि कोई phone phone पर धमकी दे रहा था कि भई यह ओ इस तो कोई बात ही नहीं है धमकी वाली बात ही यह तो मतलब स्कूल में अच्छा लगता था यार ये सब तो धमकी दे रहे हैं और ऐसे दे रहे हैं यार और वैसे तो यार हम हसी मजा करने वाले हादिमें लेकिन थोड़ा बेकूप भी थोड़ी ना है कि कोई भी हमारे छोटे भाई को धमकी दे देगा फोन पर अच्छा नहीं लगता ऐ लेकिन हम इन सब चीजों के लिए नहीं बने यार यह पहले स्कूल में अच्छा लगते थी आप बहुत आगे बढ़ चुक हैं सोच आगे बढ़ चुक हैं चीजए आगे बढ़ चुकी हैं इन से बहुत आगे हो चुके हैं मुझे भी बहुत लोगों ने रोस्ट किया है वो आपको रोस्ट करेंगे, वो आपसे सब कुछ करेंगे, आपका काम है कि उसको कैसे पॉजिटिव लिया जाए, और ये कोई आम बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि कैरी मिनाटी को किसी ने रोस्ट ना करा हो, और किसी को किसी ने रोस्ट ना करा हो, सब को कोई न कोई करता है, उसका वैसे वो रोश्ट करता रहते हैं लेकिन थोड़ असा लिमिट में रहना चाहिए आदमी को ज्यादा चीजहें नहीं करने चाहिए गलट मैंने 25 साल पहुंच गया मैंने तब से उसको देखा है अपने सामने फिर मेरे यूट्यूब के आने के बाद हम अच्छे दोस्त भी बने तो कभी ऐसे नहीं लगा और वो मेरा भी रोस्ट कर देता ना तो मैं खुशी होता मैं तो उससे कभी-कभी मजाक में भी बोल देता हू कि केरियार मेरको भी रोस्ट रोस्ट करेगा तो नहीं भाई तो लड़का यार बहुत अच्छा लड़का है की अब आज आपकी वीडियो आने वाली थी भाई आने वाली थी बस दिक्कत आ गई उसमें मैं सोच रहां कि कल recording सुनी बैई आप ने नहीं मैंने नहीं नहीं सुनी है recording किसकी हाई मैंने रिकोर्डिंग नहीं सुनी भै कर तो कर दो किस recording की बात कर रहे है तरे मैंने नहीं सुनी मैं अब क्या हुआ है उसमें मुझे कोई बताएगा क्या हुआ है कल हाँ कोशिस करूँगा मैं कि कल वीडियो आ जाए और आ जाएगी बहुत अच्छा लगेगा मुझे कि कल वीडियो आ जाए मा बेहन की गालिया दे रहा है कहरी को कौन दे रहा है भाई गालिया एक तो न यह internet गैंगस्टर बनते हैं खामा खामे लोग यार यह इंटरनेट पे गैंगस्टर बनना बंद कर दो आमने सामने आके मिला गरो कहरी सीधा लड़का है यार अच्छा लड़का है वो तो आप जादा तीन पाच क्यूं कर रहे हो उसका काम है वो करता है भाई रोस्टिंग उसका है आज वीडियो क्यों नहीं आई दोस्त यार आज मैं थोड़ा सा एडिट मैंने लगा हुआ था तो उसके चक्कल मैं नहीं आई गाली दे रहा है कहरी को अब यार क्या ही बोलू ना मैं खामा खाम है इंटरनेट गेंग्स्टर बनते हैं बड़ी मैनत से एक वीडियो कंप्लीट होती है बनती है वो वीडियो रिकोर्ड भी काफी अच्छे बना रही थी उसकी चली जाती है ग्रो कर रहा था वो कहां 11 मिलियन से 16 मिलियन हो गए थे तो वीडियो चली जाती है बन्दा परिशान है थोड़ा सा आप सब सपोर्ट करें उसे रिकोर्डिंग सुनी आपने मैंने नहीं सुनी रिकोर्डिंग नहीं सुनी मैं यार इस मैटर से थोड़ा सा दूर हूँ क्योंकि मेरे को नहीं पता कि ये reality में सुरू कहां से हुआ है कैसे हुआ है कैरी की बात थी क्योंकि कैरी मेरा दोस्त है बहुत टाइम से मैं उसे जानता हूँ और ऐसे टाइम पे अगर कामी नहीं आएंगे तो फिर कैसा देख अपनी नहीं मेरी सोचना तोड़ी अलग रही है मेरी यह रही है कि बंदे के साथ गम में खड़े रहो खुशी में तो हार कोई खड़ा हो जाता है साधी विहां में रस गुल्ले खाने कोई भी पहुच जाता है तो गम में आदमी के साथ खड़े रहो और एक देखो